एल्लो प्रेंट्स वेलकम टो ओपुस कीचेन आज करेशीपी टेस्टी बालू शाही मेरा वीडियो हेलफू लगा तो लाइक श्यार कॉमेंट कीजिए और सस्क्राइब करना ना भूले मेरे चैनल को सस्क्राइब कीचिए बेल आइकन में क्लिक कीचिए लेटेस्ट वीडियो आपडेट पाने के लिए हालू आई जैसे बालू शाही बनाने के लिए एसव इंगेडियांस चाहिए दू कप मैदा लिया एक कप घी आधर चमच बेकिंग पाउडर एक चुटकी नमक पानी शुगर शिरप बनाने के लिए हाई बंडीट ग्राम सुगर तीन इलाइची फ्राइं के लिए ओल शुगर शिरप को कुक कर लेंगी लाइची पाउडर बनाके एड कर दिया और पांच पीनीट वाइल कर लेती हूँ मैदा में एक चुटकी नमक बेकिंग पाउडर और जो घी लिया वाइड कर देती हूँ और अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ अच्छी तरह से मिक्स करके हो गया अभी पानी एड करके आटा गुंद के रेडी नहीं करूंगे और ली बाइंडिंग करूंगी अुछ टलीं करको हम जोजुट Rs 1 एकषब करमं गरूंगीया यो क्वाइट गूंदने का कुछ जरुड़्याद नहीं ेच गूंदेगच अकुछ मिश्था शिप कर ले गूंधा बनके रेडी हो गया एक तरका जचनी बनाया और क्यास बंद करके साइट में रख देती हूं लो आची तरह से सेट हो गया बहुत ही अच्छी तरह से लेयर्स निकल के आया तो इसको नीट करने का ज़रूरत नहीं है ऐसे हातों में गोल-गोल घुमाते जने का और नीचे तक हुल करने का ऐसे जैसे डोनट कर सेफ होते है ऐसे ऐसे सारे बना के तयार कर लेती हूं सारे बलुस ही बना के तयार कर लिया चल देए फ्राइं के लिए ऑल गरम हने के लिए रख दिया था हलका गरम हने से बलुस ही याड़ कर देने का ज़दा होट आइल में फ तो प्राइ नहीं होता इसके लिए लो फ्रेम में बालो साइड को फ्राइ करने के एक फ्राइ होने को बाद में ऑईल का उपर आजाएगा अभी फ्लिप करूंगे बालो साइड एक साइड अच्छी तरह से सिख्या फुल के बढ़ावी हो गया अई क्लिप कर लीटे वी दोलो साइड कलर चेंज होने तक फ्राई कर लूगी पलट पलट के बहुत ही अच्छा काल रहा है अभी दोनों साइड बहुत ही अच्छा तरश से प्राई हो गया अभी निकल की रखते हूं सेम प्रोसेस में सारे बालुशाई को फ्राई कर लेती हूं सुगर शिरप हलका सा गरम है और जो बालुशाई बनाया डिप कर लेती हूं ऐसे सारे एड़ करते जाओंगी और शुगर शिरप में एड़ करके दो मिनिट ऐसे डिप करके रखूंगी तो सारे बालुशाई में शुगर शिरप अंदर तर चला जाएगा बालुशाई बहुत ही अच्छा तरह से सुगर शिरप में डिप कर लिया प्लेट में एरेंज क कर लेती हूँ और सेकेंड बैठ को भी ऐसे सुगर सिरफ में डिप कर लेती हूँ तेस्टी बालू शाही बनके रेडी हो गया बहुत ही कौम इंग्रिडियंस में बन जते हैं और खाने में बहुत शाधी स्टाइक बार जोरू ट्राइब कीजिए और आप लोग के एक्सपीरि पर शिरफ गया बहुत ही क्रिस्पी बना है देखिए बहुत ही सॉप्ट और अंदर तक जूसी गया अग्रश आपिशाएं